Hello and welcome to my channel. दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा Train ticket booking की, जिसके साथ आपका Train ticket booking का एक्सपीरियंस बहुत ही आसान हो जाएगा। दोस्तों, ये एक ऐसी ट्रिक है जो हर किसी को पता होनी चाहिए। दोस्तों, ज़्यादातर हमारे ऑन द स्पॉट प्लान्स बनते हैं और लास्ट मोमेंट पे हमें ticket भी नहीं मिलती। 99% चांसेस रहते हैं कि हमारी जो ticket है वो वेटिंग में ही रहेगी। और जब हम देखते हैं कि वेटिंग 100 है, 150 है या उससे भी ज़्यादा है, तो हम या तो प्लान कैंसिल कर देते हैं या फिर कुछ और रास्ता ढूंढते हैं जहां से हम अपनी डेस्टिनेशन पे पहुंच सकें। लेकिन दोस्तों, एक छोटी सी ट्रिक जिसके साथ आप कंफर्म ticket पा सकते हैं। जी हाँ, इस वीडियो में बने रहिए। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि चाहे जितनी मर्जी वेटिंग हो, आप कंफर्म ticket कैसे बुक कर सकते हैं। दोस्तों, मैं प्लान कर रहा हूँ कल जाने का, तो आइए irctc की जो एप्लीकेशन है railconnect, उसको खोलते हैं और देखते हैं जिस train में मैं travel करना चाहता हूँ उसमें वेटिंग है या कन्फर्म है। दोस्तों, मैं प्लान कर रहा हूँ कल जाने का, तो आइए irctc की railconnect एप्लीकेशन को खोलते हैं और वहाँ पे सर्च करते हैं और देखते हैं वेटिंग लिस्ट कितनी है। तो दोस्तों, टाइम है आठ बज के उन्नीस मिनट और डेट है ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर। अब मैं प्लान कर रहा हूँ कल सुबह जाने का। पश्चिम एक्सप्रेस जो कि सात बज के पैंतीस मिनट पे जाती है, आइए देखते हैं उसकी ticket हमें मिलेगी या नहीं। तो दोस्तों, मैंने irctc की railconnect जो एप्लीकेशन है वो डाउनलोड की है। अब हम बुक ticket पे जाके फ्रॉम डाल देंगे एंड टू जहाँ तक हमने जाना है वहाँ तक डालेंगे एंड डेट मैं कल की सिलेक्ट कर लेता हूँ। आइए सर्च करते हैं train. इसके बाद एक इंटरफेस आ जाएगा जहाँ पे काफ़ी ट्रेन्स जो इस रूट पे चलती हैं वो आ जाएंगी। हम, हम ढूंढेंगे सात बज के पैंतीस मिनट वाली, ये रही वन टू नाइन टू सिक्स। आइए इसकी sleeper क्लास में देखते हैं हमें ticket मिलेगी या नहीं। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं ट्वेंटी सिक्स अक्टूबर जो कि कल है उस पर वन फोर्टी नाइन वेटिंग है। तो दोस्तों, वन फोर्टी नाइन वेटिंग देख के ज़्यादातर लोग कैंसिल कर देंगे अपना प्लान या फिर कुछ और वे आउट ढूंढेंगे। तो दोस्तों, बने रहिए वीडियो में, थोड़ी देर बाद मैं आपको दिखाऊंगा आप कैसे इसी train में कंफर्म ticket पा सकते हैं। तो दोस्तों, देखा आपने 149 के करीब वेटिंग थी एंड इसमें अगर कोई booking कर रहा होगा तो वो यही सोचेगा कि 149 तो क्लियर होगी नहीं या फिर यहाँ पे ticket हमें नहीं मिल पाएगी। दोस्तों, अब करना ये होगा कि हमें कुछ समय वेट करना होगा एंड उसके बाद हम फिर से सर्च करेंगे एंड हमें 101% कंफर्म ticket मिलेगी। तो दोस्तों, इस वक्त टाइम हो रहा है ग्यारह बज के चौदह मिनट और मैंने आपको करीब आठ सवा आठ बजे दिखाया था कि वहाँ पे 149 के करीब वेटिंग थी। तो आइए अब देखते हैं हम हमें इतनी देर बाद मिलेगी सीट या नहीं। तो आइए हम सर्च करते हैं। कल 26 है एंड 26 को हम सर्च करेंगे एंड नीचे चलते हैं। 7:35 पे हमारी train है।
तो दोस्तों ये देखिए, करंट में 105 सीट्स अभी भी अवेलेबल हैं। लास्ट मैंने चेक किया था आठ बज के उन्नीस मिनट पे जब वेटिंग शो कर रहा था, लेकिन अब अगर आप चेक करेंगे तो आपको अब करंट में सीट्स अवेलेबल मिलेंगी।
तो दोस्तों देखा आपने, एक छोटी सी ट्रिक और हमें मिल गई हमारी कंफर्म सीट। दोस्तों पहले 149 के करीब थी वेटिंग, जिसमें लोग सोच रहे होंगे कि इसमें तो हमें ticket मिलेगी नहीं, या तो वो अपना प्लान कैंसिल करते या फिर कोई और train या किसी और मोड से जाते। तो दोस्तों हुआ ये, जब मैंने ticket चेक की थी एंड तब तो वेटिंग थी, तो मैंने क्या किया, मैंने इंतज़ार किया चार्ट प्रिपेयर होने का। जैसे ही चार्ट प्रिपेयर हो गया करीब, जैसे मेरी train जानी थी सुबह साढ़े सात बजे, तो इसका कर-, करीब साढ़े आठ या पौने नौ तक इसका चार्ट प्रिपेयर हो जाता है। तो दोस्तों मैंने क्या किया, मैंने वेट किया चार्ट प्रिपेयर होने का। जब मुझे वेटिंग शो की उसके बाद मैंने छोड़ दिया वैसे ही उसको, एंड मैंने कुछ टाइम बाद चेक किया। तो दोस्तों मेरी train थी सुबह की सात बज के पैंतीस मिनट की और इसका चार्ट जो प्रिपेयर होना था वो होना था आठ या नौ बजे के करीब, साढ़े आठ से नौ बजे के करीब। तो मैंने नौ बजे के बाद चेक किया और जो वो वेटिंग थी वो हट गई थी। चार्ट प्रिपेयर होने के बाद जो करंट में सीट्स थी वो हमें मिल गई। तो दोस्तों देखा आपने, अगर आप भी कभी ऐसी booking कर रहे हो, आपका सुबह का प्लान है, आप, मैं आपको कहूँगा थोड़ा टाइम वेट कर लीजिए। नौ बजे के बाद अगर आप चेक करते हैं तो 99% चांसेस है कि करंट में आपको सीट मिल जाएगी। मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो अच्छी लगी होगी। क्या इसके बारे में आपको पहले पता था, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। एंड इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में।